नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बिहार समाचार में। तो चलिए बिहार की 10 प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं। तो खबरों की ओर आगे बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार में नई गाइडलाइन जारी, शादी ब्याह में शामिल होंगे 50 लोग, स्कूल कॉलेज और यूनिवर्सिटी में नहीं होगी परीक्षाएं। बिहार में टीकाकरण महाअभियान को बड़ा झटका, अब हफ्ते में 4 दिन ही लगेगी वैक्सीन। बिहार में 170 अफसरों के तबादले पर रोक, डिप्टी सीएम के विभाग का ट्रांसफर ऑर्डर स्थगित। बिहार में विधायक को आक्रोशित लोगों ने दी जमकर गाली, संकट में मदद नहीं करने पर भारी बवाल। नीतीश पर जमकर बरसे तेजस्वी, 4 साल में 4 बार मारी पलटी, भ्रष्टाचार के पितामह की नैतिकता बंगाल की खाड़ी में डूब चुकी है। चाचा के गढ़ में चिराग की हुंकार, कहा पापा की कार्यभूमि है हाजीपुर, आशीर्वाद का हाथ सर से मत उठने दीजिएगा। राबड़ी और तेजस्वी नहीं होते तो रांची में ही हमें मार दिया जाता, जानिए लालू ने क्यों कही ये बात। अगले 4 दिन पूरे बिहार में भारी बारिश और ठनके के आसार, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। बिहार में कोरोना वायरस की दूसरी लहर का असर पहले से काफी कम हो गया है, जिसके बाद बिहार में एक बार फिर एक महीने के लिए अनलॉक 4 का ऐलान किया गया है। 4 अगस्त तक के लिए अनलॉक 4 की नई गाइडलाइन को जारी किया गया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने खुद ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोमवार को क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक के बाद नई गाइडलाइन का ऐलान किया है। सरकार ने यूनिवर्सिटी, सभी कॉलेज, तकनीकी शिक्षण संस्थान, सरकारी शिक्षण संस्थान, 11वीं और 12वीं तक के स्कूलों को 50% छात्रों की उपस्थिति के साथ खोलने का आदेश दिया है, लेकिन इस दौरान कॉलेज और यूनिवर्सिटी में किसी भी परीक्षा का आयोजन नहीं किया जाएगा। साथ ही सरकार ने यह स्पष्ट किया है कि इन सभी के अलावा सभी स्कूल, कोचिंग, ट्रेनिंग और शैक्षणिक संस्थान बंद रहेंगे। अनलॉक 4 की नई गाइडलाइन में शादी ब्याह को लेकर भी नए नियम बनाए गए हैं। सरकार ने अब शादी में 50 लोगों को शामिल होने की अनुमति दे दी है। पहले मात्र 20 लोग ही शामिल हो पाते थे, लेकिन सरकार ने नाच गाना और डीजे पर अभी भी प्रतिबंध बरकरार रखा है। बारात और जुलूस पर पूरी तरह रोक है। शादी ब्याह की सूचना संबंधित थाने को विवाह से 3 दिन पहले देनी होगी। अंतिम संस्कार और श्राद्ध कार्यक्रम में 50 लोगों के शामिल होने की छूट दी गई है। बिहार में कोरोना टीकाकरण अभियान को सफल बनाने के लिए राज्य सरकार ने 6 महीने में 6 करोड़ वैक्सीन देने का लक्ष्य रखा था। 21 जून को बड़े तामझाम के साथ सरकार की तरफ से इस महाअभियान की शुरुआत की गई थी, लेकिन सरकार के वैक्सीन मिशन को अब बड़ा झटका लगा है। बिहार में कोरोना टीकाकरण अब सप्ताह में 4 दिन ही होगा, जबकि 2 दिन नियमित टीकाकरण किया जाएगा। रविवार को विशेष परिस्थितियों में टीकाकरण होगा। बिहार में टीकाकरण अभियान की स्थिति क्या है, इसे जानना हो तो रविवार को जिलों में दी गई वैक्सीन के आंकड़े देखे जा सकते हैं। राज्य के 8 जिलों में रविवार को एक भी व्यक्ति को वैक्सीन नहीं लगी है। 5 जिले ऐसे हैं जहां 100 से भी कम टीके रविवार को दिए जा सके। स्वास्थ्य विभाग की दलील है कि कोरोना टीकाकरण का पूरा फोकस होने के कारण राज्य में नियमित टीकाकरण प्रभावित हो रहा है, इसीलिए अब 2 दिन बुधवार और शुक्रवार को सभी स्वास्थ्य केंद्रों पर नियमित टीकाकरण का फैसला किया गया है। राज्य में अब सोमवार, मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को ही कोरोना का वैक्सीन लगेगी। राज्य सरकार की तरफ से हफ्ते में 4 दिन टीकाकरण का फैसला किए जाने के बाद अब टारगेट और बड़ा हो गया है। राज्य में पहले सैकड़ों का लक्ष्य पाने के लिए प्रतिदिन 3.30 लाख लोगों को वैक्सीन देनी जरूरी थी, जो अब बढ़कर 5.70 लाख औसतन प्रतिदिन हो गया है। इस वक्त एक बड़ी खबर patna से सामने आ रही है। Bihar में ट्रांसफर और पोस्टिंग के दौर के बीच सरकार ने एक बड़ा निर्णय लिया है। Bihar सरकार ने 170 अफसरों के तबादले पर तत्काल रोक लगा दिया है। डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद के विभाग में पोस्टेड इन अधिकारियों के ट्रांसफर ऑर्डर को स्थगित कर दिया गया है। नीतीश सरकार की ओर से यह अहम जानकारी साझा की गई है। Bihar सरकार के नगर एवं आवास विभाग के नगर पालिका प्रशासन निदेशालय की ओर से मिली जानकारी के अनुसार फिलहाल 170 अफसरों के तबादले पर तत्काल रोक लगा दिया गया है। विभाग के निदेशक सतीश कुमार सिंह की ओर से सभी जिलों के डीएम, नगर आयुक्त, कार्यपालक पदाधिकारी और उन कर्मियों को पत्र लिखकर सूचित किया गया है जिनका तबादला सरकार ने स्थगित करने का निर्णय लिया है। नगर विकास एवं आवास विभाग के नगर पालिका प्रशासन निदेशालय की ओर से जारी पत्र के मुताबिक 30 जुलाई को Bihar के नगर निकायों में कार्यरत ग्रुप सी के कर्मियों के तबादले को लेकर विभागीय आदेश संख्या 2197 निर्गत किया गया था, जिसे फिलहाल रोक दिया गया है। पत्र में कहा गया है कि विभिन्न नगर निकायों में कार्यरत इन कर्मियों के वेतन और सेवांत लाभ में एकरूपता का अभाव है। विभाग ने इस पर विचार करते हुए तत्काल प्रभाव से तबादले के आदेश को स्थगित कर दिया है। लगातार हो रही बारिश से समूचा उत्तर Bihar पानी पानी हो गया है। बारिश के बाद अब बाढ़ ने अपना रौद्र रूप दिखाना शुरू कर दिया है। राज्य के अलग अलग जगहों से ऐसी ही तस्वीरें आ रही हैं, जिसे देखने के बाद रोंगटे खड़े हो जा रहे हैं। मोतिहारी में बाढ़ का कहर तेज हो गया है। 10 ब्लॉक बाढ़ से प्रभावित है। बाढ़ प्रभावित गांवों में अब तक राहत कार्य शुरू नहीं किया गया है, जिस वजह से बाढ़ पीड़ितों में आक्रोश है। लचर व्यवस्था से नाराज लोग अफसरों और जनप्रतिनिधियों को जमकर बुरा भला कह रहे हैं। पूर्वी चंपारण जिला के मोतिहारी में कई गांव बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। मोतिहारी के सुगौली के थाना समेत स्टाफ क्वार्टर में बाढ़ का पानी घुस गया है, जिसके बाद पुलिसकर्मियों को एक प्राइवेट स्कूल में शरण लेनी पड़ी और वहीं से थाना चलाया जा रहा है। उधर सुगौली रेलवे स्टेशन के 1 नंबर रेल ट्रैक पर पानी चढ़ने से ट्रेन परिचालन बंद कर दिया गया है। 3 और 4 नंबर ट्रैक पर भी पानी चढ़ रहा है। 2 नंबर ट्रैक से परिचालन शुरू है। आरजेडी के 25वें स्थापना दिवस समारोह में बोलते हुए नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर अपनी भड़ास निकाली है। तेजस्वी यादव के निशाने पर नीतीश सरकार से लेकर केंद्र की मोदी सरकार भी रही है। तेजस्वी यादव ने कहा कि नीतीश कुमार नैतिकता वाली राजनीति नहीं करते हैं। 4 साल में 4 बार पलटी मारने वाले नीतीश कुमार के ऊपर अब तो जनता को भी भरोसा नहीं रहा। तेजस्वी यादव ने कहा कि अगर पार्टी के कार्यकर्ताओं और नेताओं को आइडियोलॉजी सीखनी है तो लालू यादव से सीखे। लालू यादव को कितने तरह के मुकदमों में फंसाया गया है और उन्हें परेशान किया गया है, बावजूद इसके इन्होंने हार नहीं मानी। लालू यादव ना तो झुके और ना ही टूटे। तेजस्वी ने कहा कि वह अपने पिता के आदर्श पर चलते हैं और वह भी कभी ना तो झुकेंगे और ना ही टूटेंगे। लोजपा में टूट के बाद चुनाव चिन्ह बंगला पर कब्जे की लड़ाई सांसद और चुनाव आयोग के बाद सोमवार को जमीन पर उतर गई। लोजपा के संस्थापक रामविलास पासवान की जयंती पर चाचा भतीजा ने अलग अलग समारोह के जरिए अपना शक्ति प्रदर्शन किया। चिराग ने विरासत पर हक के लिए आशीर्वाद यात्रा निकाला तो चाचा ने भाई की जयंती मनाकर अपना हक जताया। बंगला पर कब्जा के लिए सोमवार को हुए शक्ति प्रदर्शन में चाचा पर भतीजा भारी दिखे। चिराग ने चाचा को अपने समर्थकों की ताकत और रोड शो से यह बताने का प्रयास किया है कि लोजपा में टूट जरूर हुई है, लेकिन चिराग का जादू अब भी सिर चढ़कर बोल रहा है। चिराग ने सभी समर्थकों के समर्थन में उत्साहित दिखे। यही कारण था कि चिराग पासवान पटना हाईकोर्ट के पास अंबेडकर की प्रतिमा के पास धरना पर बैठ गए। उन्होंने आरोप लगाया कि हमने जिला प्रशासन को बताया था कि पटना में हाईकोर्ट के पास अंबेडकर की प्रतिमा माल्यार्पण करेंगे, फिर भी हमें इसकी अनुमति नहीं दी गई। थोड़ी देर बाद चिराग बाहर से ही हाथ जोड़कर vaishali के लिए निकल गए। राबड़ी और तेजस्वी नहीं होते तो रांची में ही हमें मार दिया जाता। राजद के 25वां स्थापना दिवस के अवसर पर राजद प्रमुख लालू प्रसाद यादव ने ये बात कही है। लालू ने कहा है कि लालू और राबड़ी के सहयोग से मुझे दिल्ली एम्स में भर्ती कराया गया, अब पहले से ठीक हो रहा हूँ। पूरी तरह से ठीक होते ही पटना आएंगे और सभी जिलों में अपनी उपस्थिति भी दर्ज कराऊंगा। लालू यादव ने अपने संबोधन में पीएम नरेंद्र मोदी और सीएम नीतीश कुमार पर हमला करने का कोई अवसर नहीं छोड़ा। उन्होंने कहा कि सरकार देश के लिए अच्छी नहीं है। जो सरकार महंगाई पर ब्रेक नहीं लगा पाती है वह सरकार आम लोगों की नहीं हो सकती है। लालू ने तेजस्वी यादव की तारीफ करते हुए कहा कि मुझे उम्मीद नहीं थी कि तेजस्वी बिहार में राजद को इतनी सीट दिला देंगे। कम उम्र में तेजस्वी ने बिहार जैसे राज्य में पार्टी की नैया पार लगाई है। उन्होंने कहा कि तेजस्वी यादव के नेतृत्व में राजद का भविष्य उज्जवल है, वे पार्टी को आगे लेकर जाएंगे। बिहार में अगले 4 दिन तक बारिश और वज्रपात के आसार बन गए हैं। इस मौसमी दशा में पूरा बिहार प्रभावित होगा। आईएमडी पटना के मुताबिक बिहार से 2 ट्रफ लाइन गुजर रही है। इस वजह से 2 से 3 दिनों में बारिश में आई कमी के बाद एक बार फिर बाढ़ की स्थिति बन सकती है। उत्तर और दक्षिण बिहार में मध्यम से भारी बारिश व मध्य बिहार में मध्यम बारिश के साथ जबरदस्त ठनका गिरने की आशंका है। इस संबंध में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान तेज हवा भी चलने के आसार हैं। आधिकारिक जानकारी के मुताबिक बिहार से गुजर रही ट्रफ लाइन राजस्थान से होकर पश्चिमी बंगाल तक पहुंच रही है। वहीं दूसरी ट्रफ लाइन उत्तर पूर्व बिहार से शुरू होकर झारखंड होते हुए सीधे पश्चिमी बंगाल पहुंच रही है। इस तरह बिहार के लिए अगले कुछ दिन मौसम के लिहाज से महत्वपूर्ण साबित होंगे।
Bihar में लगातार हो रही बारिश के चलते बाढ़ जैसे हालात बन गए हैं। सूबे में बाढ़ ने ट्रेनों की रफ्तार पर ब्रेक लगा दिया है। राज्य के samastipur रेलवे डिवीजन के सगौली मझौलिया मार्ग पर बाढ़ का पानी पुल के करीब आ जाने की वजह से रेल परिचालन बंद कर दिया गया है। कई रेलगाड़ियों का रूट भी बदल दिया गया है। samastipur मंडल के muzaffarpur पनिहवा रेलखंड पर सगौलिया मझौलिया स्टेशन के बीच पुल संख्या 248 के नजदीक बाढ़ का पानी आने के कारण इस रेलखंड पर ट्रेनों का परिचालन बंद कर दिया गया है। इस कारण इस रेलखंड से गुजरने वाली कुछ स्पेशल ट्रेनों का परिवर्तित मार्ग से चलाया जाएगा तो कुछ को निरस्त कर दिया गया है। पाटलिपुत्र स्टेशन के खुलने वाली 05201 पाटलिपुत्र नरकटियागंज स्पेशल का आंशिक समापन muzaffarpur में किया गया है। Bihar में जून महीने के अंदर हुई लगातार बारिश के बाद अब जुलाई महीने में भी बारिश का सिलसिला बना हुआ है। मौसम विभाग ने अगले 48 घंटों के लिए Bihar में बारिश और वज्रपात का अलर्ट जारी किया है। प्रदेश के ज्यादातर इलाके में पिछले 24 घंटे के दौरान हल्की बारिश देखने को मिली है, जबकि उत्तर Bihar के कुछ जिलों में भारी बारिश भी हुई है। अब अगले 48 घंटों के लिए पूरे प्रदेश में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। साथ ही साथ वज्रपात की चेतावनी भी दी गई है। patna मौसम विज्ञान केंद्र ने Bihar के कुछ जिलों में बारिश को लेकर ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया है। यह ज्यादातर जिले उत्तर Bihar के पश्चिमी चंपारण और पूर्वी चंपारण के साथ सीतामढ़ी, दरभंगा, madhubani, supaul, purnea, कटिहार और kishanganj के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इन 10 जिलों में कुछ जगहों पर भारी बारिश का पूर्वानुमान दिया गया है। 24 घंटे में राज्य के उत्तरी इलाकों में कुछ जगहों पर भारी बारिश हुई है, जिसमें बीरपुर में 180 मिलीमीटर, तैयबपुर में 130 मिलीमीटर, भीमनगर और बगहा में 110 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। तो आज की सुर्खियों में बस इतना ही। Bihar से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर जरूर करें। धन्यवाद।